हाँ जी दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने Mor Entertainment पेज पर। दोस्तों आज आपके लिए एक खास वीडियो लेकर आने वाले हैं। यदि आप नया ट्रैक्टर लेने की सोच रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए और भी खास होने वाला है। हम जिस ट्रैक्टर के बारे में आपको बताने जा रहे हैं उस ट्रैक्टर का मेंटेनेंस खर्च बिल्कुल लो है और डीजल एवरेज की बात करें तो अन्य ट्रैक्टर से बिल्कुल ज़ीरो डीजल खर्च है उस ट्रैक्टर का। दोस्तों वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना, कमेंट करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि सभी किसान भाइयों के पास अपना ये वीडियो पहुंच जाए और उन्हें भी इस ट्रैक्टर के बारे में पूरी जानकारी मिले। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हाँ जी दोस्तों, आज हम जिस ट्रैक्टर का वीडियो लेकर आए हैं वह ये Massey Ferguson कंपनी ने तैयार किया ट्रैक्टर। दोस्तों आप फ्रंट से देखने से बता नहीं सकते भाई ये कंपनी का कौन सा मॉडल है, क्योंकि भाई इस बोनट में कंपनी के बहुत सारे मॉडल आते हैं। दोस्तों जो ये ट्रैक्टर है ये Massey Ferguson एक हज़ार पैंतीस डी आई है, चालीस एच पी रेंज के अंदर ये ट्रैक्टर आता है। दोस्तों सबसे पहले हम इसके फ्रंट की बात करें तो एन अमेजिंग लुक है इस ट्रैक्टर की, बहुत ही अट्रैक्टिव है। दोस्तों आनंदमय लुक में ये ट्रैक्टर कंपनी ने तैयार किया है। देखिए हम इसके आगे के बोनट की बात करते हैं तो देखिए ये ग्रे कलर में शानदार जाली दी है आगे और बीच में दो हेडलाइटें दी हैं हेलोजन बल्ब के साथ, और सेंटर में आप देख रहे होगे दोनों लाइटों के बीच में ये Massey Ferguson का लोगो कंपनी ने लगा दिया है।
दोस्तों आगे आपको एक फ्रंट में कंपनी फिटेड बम्पर मिलेगा और साइड बोनट की बात करें तो इसमें Massey Ferguson एक हज़ार पैंतीस डी आई की ब्रांडिंग के साथ चालीस एच पी रेंज की एक बैजिंग भी आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इसके फ्रंट एक्सल की बात करें तो इसमें नॉन एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल दिया गया है। Double acting power steering single tandem pump के साथ इसमें मिल जाता है। दोस्तों यहीं पास में आपको एक सेपरेटेड कंटेनर दिया गया है, ये पावर स्टेयरिंग के ऑयल के लिए अलग से, और यहीं पास में आपको एक कूलेंट कंटेनर भी दिया है जो आपके रेडिएटर में कूलेंट को पूरा करेगा। अब हम इसके बोनट को खोलते हैं। इसके बोनट को खोलने के लिए आपको इस बटन को प्रेस करना पड़ेगा। इसी प्रकार से दूसरी साइड भी आपको ये बटन मिलेगा, इसको भी उसी प्रकार से प्रेस कर देना है, ये बोनट खुल जाएगा। दोस्तों अब हम एयर क्लीनर की बात कर लेते हैं। साथ में इसमें ऑयल वाला आपको एयर क्लीनर मिल जाएगा। दोस्तों बोनट को उठाने से पहले आपको ये बाहर निकालना पड़ेगा। इसके बाद आप इसके बोनट को आसानी से ऊपर उठा सकते हैं और आपका बोनट खुल जाएगा। दोस्तों अगर इसके डीजल टैंक की बात करें तो पहले इसमें पैंतीस चालीस लीटर का डीजल टैंक आता था, लेकिन अब इसमें सैंतालीस लीटर का डीजल टैंक दे दिया है सेंसर के साथ। इसमें ये सेंसर दिया गया है यहाँ पे, जो आपके मीटर में दर्शाएगा कि भाई आपके टंकी में कितना डीजल बचा हुआ है। दोस्तों अगर हम इसके रेडिएटर की बात करें तो इसमें पहले के मुकाबले जाली बहुत खुली कर दी है। पहले बारीक जाली के अंदर रेडिएटर आते थे ये, लेकिन अब जालियाँ जो खुली कर दी है, जो भी बारीक कण है वो बाहर निकल जाएंगे रेडिएटर के।
अगर हम इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको सिम्सन का चौबीस सौ सीसी का तीन सिलेंडर बोस के इनलाइन पंप के साथ चालीस एचपी का इंजन दिया गया। साथ में पंप की सेफ्टी के लिए इसमें आपको वाटर सेपरेटर मिल जाएगा। दोस्तों, अब हम इसके पायदान की बात करें तो इसमें आपको सिंगल फुट स्टेप के साथ पायदान मिल जाएगा, जिस पर आप आसानी से ट्रैक्टर पर चढ़ व उतर सकते हैं। सीट की बात करें तो वही पुरानी मैसी वाली सीट जो कई वर्षों से आ रही है। दोस्तों, हम इसको नीचे से नट लूज करके आगे पीछे कर सकते हैं। और बैक रेस्ट की बात करें तो इसमें आपको वही मैस टैफे वाला पुराना लोगो मिल जाएगा। कोई बैक रेस्ट तो वही नॉर्मल साइज़ की आपको इसमें मिलेगी। दोस्तों, अब हम इसके स्टेयरिंग की बात करते हैं। स्टेयरिंग पहले से थोड़ा छोटा कर दिया है और बीच में आपको इसमें Massey Ferguson का लोगो मिल जाएगा। अब हम इसके डैशबोर्ड की बात करते हैं। डैशबोर्ड में आप देख सकते हैं इस साइड नीचे वाले ऑयल के लिए पॉइंट दिया है, नीचे बैटरी वाला पॉइंट आपको इसमें मिल जाएगा। साथ में दूसरी तरफ आपको टेम्परेचर मीटर और ऑयल मीटर और बीच में आपको आरपीएम मीटर मिल जाएगा। 1500 आरपीएम पर इसके पूरे 540 चक्कर पीटीओ के पूरे कर लेता है ट्रैक्टर। और डिजिटल में आपको इसमें आवर दिखाएगा और साथ में इसमें बैटरी का भी ऑप्शन पॉइंट दिया गया अल्टरनेटर के लिए कि भाई बैटरी आपको चार्ज हो रही है कि नहीं। ट्रैक्टर स्टार्ट होने के बाद ये ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। यहीं पास में ही हमको देखने को मिलेगा लेफ्ट राइट इंडिकेटर के लिए एक बटन और इसके नीचे हेड लाइटों के लिए बटन दिया गया है। यदि हम इसको दो तीन बार इस प्रकार से घुमाएंगे तो हमारी लाइटें ऊपर नीचे होने के साथ साथ बंद भी इसी प्रकार से होंगी। और यहीं पास में चारों इंडिकेटर के लिए बटन दिया है। स्टेयरिंग के राइट साइड में आपको हाथ वाली रेस मिल जाएगी। और ये की पॉइंट दिया, ये पहले बाहर की तरफ आता था, अब अंदर की तरफ दे दिया है। इसके ऊपर आपको 12 वोल्ट का मोबाइल चार्जिंग के लिए पॉइंट मिल जाएगा। अगर हम इसके ब्रेक्स की बात करें तो इसमें पुश पैडल के साथ मल्टी ऑयल इमर्सिड ब्रेक्स मिलेंगे। इसमें फ्लैट पायदान मिल जाएगा आपको, बीच में थोड़ा बम्ब मिलेगा देखने को, लेकिन आप इसको फ्लैट पायदान ही मान सकते हैं। दोस्तों, इसमें यही आपको पाँव वाली रेस मिल जाएगी। दूसरी साइड बात करें तो इसमें आपको पुश पैडल के साथ ड्यूल क्लच मिल जाएगा। सीट के पास में ही आपको यहाँ पर हैंड ब्रेक मिल जाएगा और इसके नीचे ही आपको पीटीओ गियर मिलेगा। पीछे करेंगे आपका पीटीओ गियर ऑन हो जाएगा और आगे करेंगे तो ऑफ। यहीं हम लिफ्ट की बात करें तो इसमें दो लीवर दिए गए हैं, एक पोजीशन लीवर और एक ड्राफ्ट लीवर। अब बात कर लेते हैं इसके गियर बॉक्स की। गियर बॉक्स के आपको इसमें दो ऑप्शन मिलते हैं। फर्स्ट ऑप्शन दस फॉरवर्ड और two reverse, second option eight forward two reverse. अब हम जिस ट्रैक्टर रिव्यू कर रहे हैं इसमें आप देख रहे हैं बड़े लीवर में चार फॉरवर्ड और एक रिवर्स, और जो छोटा लीवर है ये हाई लो के लिए है, यानी कि इसमें आठ फॉरवर्ड और टू रिवर्स गियर दिए गए हैं।
दोस्तों, अगर हम इसके टोटल वेट की बात करें तो इसमें टोटल वेट अठारह सौ पचानवे के जी है। फ्रंट टायर की बात करें तो इसमें छः जीरो जीरो सोलह के आपको फ्रंट टायर मिल जाएंगे। वहीं हम इसके बैक टायर की बात करें तो इसमें तेरह छः अट्ठाईस के आपको टायर देखने को मिलेंगे विदाउट वेट। दोस्तों, अब हम इसके पीछे हिस्से की बात करते हैं। दोस्तों, पीछे की बात करें तो इसमें आपको चौंतीस एच पी की पी टी ओ पावर और प्लानिटरी प्लस के साथ पीछे वाला हिस्सा दे दिया है। यहीं पर आपको टॉपलिंग के लिए सिंगल होल वाला एक पॉइंट मिल जाएगा। टॉपलिंग आपको कंपनी साथ में दे रही है। डिफरेंशियल लॉक के साथ आपको ये पावर स्टीयरिंग वाली एक नाली भी दी गई है। इससे आप डंपर या अन्य इम्प्लीमेंट में यूज कर सकते हैं। दोस्तों, यहीं पास में ही आपको ये देखिए पहले से बड़ा टूल दे दिया, पहले कंपनी छोटे से टूल देती थी। और ये वही पहले वाले इंडिकेटर मिंडा कंपनी के। दोस्तों, ये साथ में आपको कंपनी रिफ्लेक्टर दे रही है, नाइट में काम करने के लिए लाइट दी गई है पीछे मडगार्ड पे। और ये इसके लिंक की बात, लिफ्ट आर्म है जो इनकी बात करा तो आप ये पहले से काफ़ी हैवी कर दिए हैं। दोनों साइड आपको जैक मिलेंगे, पहले एक साइड जैक मिलता था, अब हम दोनों साइड से इन जैक की सहायता से लिफ्ट को सेट कर सकते हैं। दोस्तों, एडजस्टेबल हुक दिया, इसमें आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। और ये देखिए भाई, ये बहुत ही अच्छा काम है। ये बेल दिए हैं दोनों साइड, बाहर वाली साइड जैक है। जो टायर है वो ख़राब नहीं होते। पहले बहुत से ट्रैक्टर देखे होंगे आपको यहाँ से टायर ख़राब मिलते हैं। दोस्तों, इसमें मरगार्ड को भी आप अंदर बाहर कर सकते हैं, दो पॉइंट मिलेंगे आपको। आप इसके पूरे बाहर कर सक रखे मरगार्ड, आप मरगार्ड अंदर भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको कंपनी ने पॉइंट दिया है। दोस्तों, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन ट्रैक्टर के बारे में हमने दे दी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करना भी आपको ये ट्रैक्टर कैसा लगता है। दोस्तों, अब हम बताएंगे आपको प्राइस कि आपकी जेब पर कितना खर्च पड़ने वाला है। इसका प्राइस है छः लाख चालीस हज़ार रुपये। दोस्तों, आप नज़दीकी डीलर से बात करके ये थोड़ा ऊपर नीचे भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है और इससे कम भी हो सकता है। दोस्तों, वीडियो पर कमेंट ज़रूर करें कि भाई ये आपको ट्रैक्टर कैसा लगता है। दोस्तों, हमने आपको पूरी डिटेल ट्रैक्टर की दे दी है। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। जय जवान जय किसान।